Welcome to edujosh. edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में 15 जनवरी 2022 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में आपको Current Affairs के साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताया जाता है और डेली स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस बताए जाते हैं और जितने भी क्वेश्चन हमने पीछे पढ़ा है उन सभी क्वेश्चंस का यहाँ पर रिवीजन भी करते हैं Current Affairs रिवीजन में। वीडियो के लास्ट में आपसे एक सवाल पूछा जाता है जो चिंगारी प्रश्न होता है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना होता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया कीजिए। चैनल से अब तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। शुरुआत करेंगे हमारे डेली मोटिवेशनल कोट से। हासिल होगी मंजिल भी, तू तैयारी करके तो देख, आग लगेगी फिर सीने में, तू चिंगारी बन के तो देख। तो आप सबको चिंगारी बनना है और चिंगारी बनाना हमारा काम है, यानी edujosh का काम है। आप गूगल प्ले स्टोर से हमारा एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर सकते हैं डाउनलोड करके। इसका जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने दे दिया है। यहाँ पर आपको डेली पीडीएफ और क्विज मिल जाती है, कई सारी बुक्स मिलती हैं, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ पर कल के चिंगारी प्रश्न का आंसर देखेंगे। सबसे पहले प्रतिवर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है, ये सवाल हमने कल पूछा था। इसका करेक्ट आंसर है 12 जनवरी, ऑप्शन सी। आज का सवाल है, प्रतिवर्ष सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी, 14 जनवरी को। ठीक है, प्रतिवर्ष सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस 14 जनवरी को मनाया जाता है। यह एम करियप्पा की सेवानिवृत्ति की याद में मनाया जाता है, जो 14 जनवरी 1953 को सेवानिवृत्त हुए थे। यह राष्ट्र की सेवा करते पूर्व सैनिक द्वारा किए गए बलिदान का सम्मान करने के लिए मनाया जाता है। यह दिवस पहली बार 2017 में मनाया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, एम करियप्पा भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ थे। उन्होंने 1947 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान भारतीय सेना का नेतृत्व किया था। वे 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को कमांडर इन चीफ बने थे। प्रतिवर्ष 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। देखिए, जनवरी से लेकर दिसंबर 2021 पूरे एक साल का जो Current Affairs है उसका पीडीएफ फाइल यानी ई बुक जो है वो लॉन्च कर दिया गया है। 1500 वन लाइनर क्वेश्चंस उसमें आपको मिलेंगे। ये आने वाले किसी भी एग्जाम जैसे कि यूपीएससी, बीपीएससी, किसी स्टेट लेवल का PCS exam, SSC, railway, banking, police etcetera, इन किसी भी एग्जाम के लिए ये ई बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस ई बुक को लॉन्च कर दिया गया है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। Current Affairs 2021 जनवरी से दिसंबर तक 1500 प्रश्नों का ये संग्रह है। पूरे एक साल का Current Affairs है। वार्षिकांक वर्जन 2021 यानी पूरे साल का है। रिपब्लिक डे ऑफर पर हमने छब्बीस रुपये का डिस्काउंट लगा दिया है, जिसकी कीमत पहले इक्यावन रुपये हमने रखी थी। इसको अब आप मात्र पच्चीस रुपये में डाउनलोड कर सकते हैं।
ऑफर जो है ये रिपब्लिक डे ऑफर है, क्योंकि गणतंत्र दिवस आने वाला है, तो छब्बीस रुपये का डिस्काउंट है। अब अगर आप देखें छब्बीस रुपये के डिस्काउंट के बाद आपको पच्चीस रुपये में पंद्रह सौ प्रश्नों का जो संग्रह आपको मिल रहा है, पीडीएफ बुक मिल रही है, जिसमें साठ पेज होगा। अगर आप इसको कन्वर्ट करें बोथ साइड, यानी अगर आप फ्रंट और बैक दोनों साइड पर प्रिंट करना चाहें तो ये मात्र तीस पेज पर प्रिंट भी हो जाएगा। ठीक है, तो एक रुपये में आपको लगभग साठ प्रश्न मिल रहे हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने इसका लिंक दिया हुआ है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा त्यौहार चौदह जनवरी को मनाया जाता है? इसमें से जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। मकर संक्रांति भी मनाया जाता है, बिहू भी मनाया जाता है और पोंगल भी मनाया जाता है। देखिए, पौष मास में जब सूर्य मकर राशि पर आता है तब संक्रांति का त्यौहार मनाया जाता है, इसी को मकर संक्रांति कहते हैं। यह त्यौहार अधिकतर चौदह जनवरी को ही मनाया जाता है। इस दिन से सूर्य की उत्तरायण गति आरंभ होती है और इसी कारण इसको उत्तरायणी भी कहते हैं। उत्तर भारतीय राज्यों में चौदह जनवरी को मकर संक्रांति के रूप में मनाया जाता है। इस त्यौहार को अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। मकर संक्रांति को तमिलनाडु में पोंगल के रूप में मनाया जाता है। वहीं आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरला में यह पर्व केवल संक्रांति के नाम से जाना जाता है। असम में बिहू तो पंजाब में लोहड़ी के नाम से यह प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस शहर में भारत का पहला हेली हब स्थापित करने की घोषणा की गई है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, गुरुग्राम। हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने गुरुग्राम में भारत का पहला हेली हब स्थापित करने की घोषणा की है। हेली हब भारत में अपनी तरह का पहला ऐसा हब होगा जिसमें हेलीकॉप्टरों के लिए एक ही स्थान पर सभी सुविधाएं होंगी। Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, भारत का पहला अनाज एटीएम हरियाणा के गुरुग्राम में ही खुला है। भारत का पहला मत्स्य पालन व्यवसाय इनक्यूबेटर गुरुग्राम में ही लॉन्च किया गया है। हरियाणा के हिसार एयरपोर्ट का नाम बदलकर हाल ही में महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा नाम जो है वो रखा गया है। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो हैं बंडारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य का कुंबलांगी गांव देश का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव बनने जा रहा है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, केरल। केरल का कुंबलांगी गांव देश का पहला गांव है जो कि सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव बनने जा रहा है। इस बात की जानकारी केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने दी है। गांव में 18 साल से ज़्यादा उम्र की महिलाओं को 5000 विशेष मेंस्ट्रुअल कप बांटे गए हैं। इनका मासिक धर्म के दौरान इस्तेमाल किया जा सकेगा। Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, देश का पहला श्रमिक आंदोलन संग्रहालय केरल के अलाप्पुझा में शुरू किया जाएगा। ओडिशा का गंजाम जिला राज्य का प्रथम बाल विवाह मुक्त जिला बन गया है। नीति आयोग के चौथे स्वास्थ्य सूचकांक यानी हेल्थ इंडेक्स 2021 में 2019-20 में केरल पहले पर, पहले स्थान पर है, जबकि तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है और तेलंगाना जो है वो तीसरे स्थान पर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश का सबसे बड़ा वन क्षेत्र किस राज्य में है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश। हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट जो है 2021 के लिए जारी की है। इसे भारतीय वन सर्वेक्षण ने तैयार किया है। 2021 में भारत में कुल वन और वृक्ष आवरण 80.9 मिलियन हेक्टेयर है। यह भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल का 24.62 प्रतिशत है। मध्य प्रदेश में देश का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश का नंबर आता है, फिर तीसरे स्थान पर छत्तीसगढ़, चौथे पर ओडिशा और पांचवें पर महाराष्ट्र है। तो इस तरह से ये नाम याद रखिएगा, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। प्रतिशत के लिहाज से कुल भौगोलिक क्षेत्र के वन आवरण के मामले में शीर्ष तीन राज्य जो हैं वो हैं मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय। देखिए, जब प्रतिशत पूछा जाएगा फिर आप याद रखिएगा कि वन प्रतिशत सर्वाधिक कहाँ पर है, तो फिर इस तरह से। और जब आपसे जो वन क्षेत्र की बात कही है हमने तो क्षेत्रफल के हिसाब से, तो वो अलग-अलग है, जो कि मध्य प्रदेश में देश का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है। ठीक है, अगला सवाल देखिए, बीसवां ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, ढाका, बांग्लादेश। बीसवां ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव डी I double F पंद्रह जनवरी से तेईस जनवरी तक ढाका में आयोजित किया जाएगा। इसमें 10 श्रेणियों के तहत 225 फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा। बीसवें डी I double F में भारतीय प्रविष्टियों में कुंजगल, अभिजात्रिक, मायर जोंजाल और आंदाल जैसी फिल्में शामिल हैं। ढाका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन रेनबो फिल्म सोसाइटी के द्वारा किया जाता है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री कौन है? शेख हसीना। वहाँ के राष्ट्रपति कौन है? अब्दुल हामिद। और बिम्स्टेक का मुख्यालय कहाँ पर है? ढाका, जो कि बांग्लादेश में ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम सरकार ने किस मुक्केबाज को औपचारिक रूप से पुलिस उपाधीक्षक यानी डीएसपी के रूप में नियुक्त किया है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, लवलीना बोरगोहेन। भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन को असम सरकार ने औपचारिक रूप से पुलिस उपाधीक्षक यानी डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के रूप में नियुक्त किया है। 24 वर्षीय लवलीना बोरगोहेन ने पिछले साल टोक्यो ओलंपिक में महिलाओं की उनहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल जीता था। Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, भारतीय स्प्रिंटर हिमा दास को भी पिछले साल असम पुलिस में डीएसपी के रूप में नियुक्त किया गया था। हाल ही में टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक विजेता मीराबाई चानू को मणिपुर में एडिशनल पुलिस अधीक्षक यानी एएसपी जो है वो उनके रूप में नियुक्त किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का नया प्रबंध निदेशक और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो नया सीईओ और प्रबंध निदेशक है वो किनको बनाया गया? आंसर होगा इतिरा डेविस, ऑप्शन ए। भारतीय रिजर्व बैंक ने इतिरा डेविस को उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है। वह 14 जनवरी 2022 से विस्तारित कार्यकाल का कार्यभार संभालेंगे। इतिरा डेविस नितिन चुग का स्थान लेंगे। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु, कर्नाटक में। और इसके संस्थापक समित घोष हैं। इसकी स्थापना जो हुई थी वो 1 फरवरी 2017 को हुई थी। Current affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में अतुल कुमार गोयल को पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। सोम शंकर प्रसाद को यूको बैंक का नया एमडी और सीईओ बनाया गया है। अगला सवाल है, किस राज्य में कचाई लेमन फेस्टिवल का 18वां संस्करण शुरू हुआ है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मणिपुर। हाल ही में दो दिवसीय कचाई लेमन फेस्टिवल का 18वां संस्करण मणिपुर में शुरू हुआ। मणिपुर के कचाई नींबू को भौगोलिक संकेतक यानी जीआई टैग दिया जा चुका है। कचाई नींबू को विशिष्ट माना जाता है क्योंकि इसमें एस्कॉर्बिक एसिड की उच्च मात्रा होती है और यह अपने रस की मात्रा के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। मणिपुर के बारे में जानिए। राजधानी इसकी इम्फाल है, मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह है, मणिपुर के राज्यपाल श्री ला गणेशन है। केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर राज्य के विष्णुपुर जिले में स्थित है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो आंसर होगा मणिपुर। यह विश्व का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में आईसीएचआर के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा रघुवेंद्र तंवर, ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, हाल ही में रघुवेंद्र तंवर को भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तंवर की नियुक्ति उस दिन से तीन वर्ष की अवधि के लिए हुई है जिस दिन से वह परिषद के अध्यक्ष का पद ग्रहण करते हैं या अगले आदेश तक। ठीक है, Indian Council of Historical Research जिसको हम लोग आईसीएचआर कहते हैं, इसकी स्थापना 27 मार्च 1972 को हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है यानी नई दिल्ली में है। और Current Affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में डॉक्टर धृति बनर्जी को भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की पहली महिला निदेशक बनाया गया है। अलका उपाध्याय को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी एनएचएआई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अब बारी है आज के एक्स्ट्रा खुराक की। यहाँ पर पाँच सवाल आपसे रोजाना पूछे जाते हैं और इसका आंसर भी वीडियो में ही बताया जाता है, तो वीडियो को रोकिए, वीडियो को रोक करके सभी क्वेश्चंस का आंसर देने का प्रयास कीजिए और फिर हमारे आंसर से मिलान कीजिए। पहला सवाल है, प्रतिवर्ष डीआरडीओ अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक जनवरी को मनाता है। ठीक है, इसके बाद देखिए दूसरा है, प्रतिवर्ष विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चार जनवरी को। तीसरा है, प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है नौ जनवरी को। और जो चौथा प्रश्न है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दस जनवरी को। और प्रतिवर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है बारह जनवरी को। ठीक है, तो पांचों सवाल हमने यहाँ पर देखा। अब बारी है आज के चिंगारी प्रश्न की, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो चलिए, सवाल है, हाल ही में इसरो का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? यानी इसरो के नए अध्यक्ष अब कौन होंगे, ये आपको बताना है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जो भी करेक्ट आंसर है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। उम्मीद करते हैं आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much. आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।